हाय गाइस, तो अब मेरे पास कपड़े ख़त्म हो गए यार, मैं क्या पहनी बताऊँ। दूसरी साड़ी का ब्लाउज एंड ये लाचे का एक चुनरी है, उसको कॉम्बिनेट करके पहनी हुई। देखो कपड़े ख़त्म हो गए वीडियो बनाते बनाते, पर सक्सेस है कि नाम सूंघना के नाम नहीं लेती है। By the way makeup share कर रही हूँ, बहुत ही क्यूट सा मुझे मतलब बहुत प्यारा eyemakeup लगा ये वाला। तो सबसे पहले मैं ना यहाँ पे मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ, इंजॉय कर रही थी थोड़ा दिल बहलाने की, बट बहुत अप डाउन चल रहे हैं, मैं क्या बोलूँ अभी। बहुत ही अच्छे से लगाया मैंने मॉइस्चराइज़र। उसके बाद यहाँ पे मैं ये मार्स का गोल्डन प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी मुझे ग्लोई सा लुक चाहिए। उसको भी अच्छे तरीके से फेस पे स्प्रेड आउट कर लूँगी एंड मेक श्योर कि पाँच पाँच मिनट का वेट करने के प्रोडक्ट ऑब्जर्व होने दो, उसके बाद दूसरा जो प्रोडक्ट है वो अप्लाई करो। उसके बाद ये कलर करेक्टर पैलेट है, इसको लगाया हुआ है मैंने डार्क स्पॉट्स पे, थोड़े थोड़े डार्क पिंपल्स के स्पॉट हो जाते हैं वहाँ लगाया, अंडर एस एरिया पे लगाया। और इसको लगाने के बाद अच्छे तरीके से ये हो जाता है मेल्ट ब्लेंड। इसको ना ब्लेंड करना बहुत ही ज़्यादा आसान है और जो ब्यूटी ब्लेंडर है ना वो वेट होना चाहिए, तो ब्लेंडिंग जो है वो और भी स्मूथ हो जाती है और आपको makeup इंजॉय करने में भी मज़ा आता है। तो ये लगभग मेरा हो चुका है ब्लेंड। और ये ना थोड़ा सा अब यहाँ पर मैं लगाऊंगी ये मरा हुआ, मरता नहीं जल्दी, ख़त्म नहीं होता ये घटिया फाउंडेशन। I hate this यार, वही है बस काम चलाना है इसीलिए लगा रही हूँ मैं ये वाला फाउंडेशन शुगर पॉप का। मैं ना किसी को रिकमेंड नहीं करूँगी ये फाउंडेशन, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है और ये ढंग से ब्लेंड भी नहीं होता है, लाइक मज़ा नहीं आता इसको ब्लेंड करने में। जब तक एकदम स्मूथ फिनिश ना हो जाए ना तब तक वो फाउंडेशन अच्छा नहीं लगता है। उसके बाद मैं ये आईब्रोज़ को शार्प कर रही हूँ कंसीलर की हेल्प से, ताकि मेरी आईब्रोज़ और makeup और भी ज़्यादा शार्प दिखे और makeup तो उठ के दिखेगा फिर उसके बाद। और ये फाउंडेशन ना नेक लाइन एरिया पे लगाने के बाद भी नहीं दिखता है, है तेरी की। ओके, तो उसके बाद ना मैं ये कंसीलर लगा रही हूँ एज अंडर एरिया पे, माउथ के अराउंड में लगाना है और फोरहेड पे लगाना है। अच्छी कवरेज थोड़ी सी और मिल जाती है उस फाउंडेशन के भरोसे, तो कुछ होने से रहा। तो यही मैं लगा रही हूँ अच्छे तरीके से प्रोडक्ट। और ये हो गया मेरा ब्लेंड। अब उसी पैलेट में से कॉन्टोरिंग करके थोड़ा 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 निकाल निकाल के लगा रही हूँ, नोज पे लगा रही हूँ, देख लो यार कहाँ लगा रही हूँ। <laughs> उसके बाद उसको ब्लेंड कर दूंगी प्रोडक्ट को। कॉन्टोरिंग तो कॉन्टोरिंग पहले मुझे आती नहीं थी, अब बहुत आसान लगती है। पहले हार्ड लगती थी कि करती क्या है इससे, पर जैसे जैसे सीखी, जैसे जैसे टाइम गया समझ में आने लगा कि भाई कॉन्टोरिंग क्या है। Then loose powder लिया है बनाना वाला, इसको अच्छी तरीके से बेस को सेट कर ले रही हूँ इसकी हेल्प से। और चाइनीज़ ओके तो यहाँ पर मैं सारे जो पाउडर है उसको ऐसे लगा के रख लूँगी ताकि ये मेरा मेकअप सेट कर देंगे अच्छे से। तो उसे एक दो मिनट तक लगा के रखो, अच्छे से बेक हो जाएगा आपका फेस। देन जो एक्स्ट्रा रहेगा उसे थ्रो आउट करना। तब तक मैं आईब्रोज को फील कर ले रही हूँ यहाँ पर। ये है मार्स का फोर शेड वाला आईब्रो पैलेट। उसको मैंने और उसके बाद ना इस आई शेडो के लिए ऐसा पहले पिंक कलर लगाया हुआ है। कलर्स हमारे को इतने पिगमेंटेड क्यों नहीं मिलते हैं भगवान ही जाने। तो ये purple पिंक के साथ purple भी मैंने आ, आ, किया हुआ है अप्लाई दिखाया नहीं है। और आउटर कॉर्नर पर हमको देखो ब्लैक कलर अप्लाई करना है और उसके साथ में purple मैच करना है purple मिक्स करना है। ब्लैक और purple को मिक्स करना है तो ऐसा कुछ कलर आ जाता है और अच्छे तरीके से जो हमारी क्रीज लाइन है ना उसको अच्छे से शार्प बनाना है। उसके बाद ये जो कट क्रीज ड्रॉ कर रही हूँ थोड़ा सा वहाँ पर हम कलर ऐड करेंगे ताकि हमारे पॉप आउट होके दिखे। येलो कलर यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ इनर पे और purple भी यूज़ करूँगी। तो यहीं पर दिखा दी मैंने दोनों कलर्स आपको। इनर पे मैं येलो कलर लगा रही हूँ, देख पा रहे होंगे जैसे कि कितना क्यूट सा आ रहा है ना eyemakeup का लुक। देन उसके बाद ना purple शेड लगाया हुआ है, अभी लगाऊँगी देख लेना। देखो ऐसे लगा रही हूँ। और कलर्स ऐसे लगाना है कि कोई लाइन ना दिखे उनके बीच में, लाइक एकदम मिक्स मैच हो जाए। और देखो कितना क्यूट सा लग रहा है ना eyemakeup अभी अब पूरा ही लगभग इन्हेंस हो गया है। उसके बाद क्रीज लाइन पे मैंने ये ग्लिटर्स अप्लाई किए हुए हैं। मेरे पास लिक्विड ग्लिटर वैसा वाला नहीं जैसे चाहिए था लगाने के लिए। और लोअर लैश पे भी मैंने वही purple कलर को अप्लाई किया है। और देन जो एक्स्ट्रा पाउडर अब हमारा सेट हो चुका है तो उसको मैं थ्रो आउट कर ले रही हूँ। जब तक हमने eyemakeup किया काफ़ी टाइम गुजर गया था। और देखो मैंने नेक लाइन पे भी लगाया हुआ है फाउंडेशन पर, वो दिख नहीं रहा है। और फेस थोड़ा ज़्यादा ही गोरा होता है ना, मतलब बाकी स्किन अपना फेस ज़्यादा चमकाते हैं तो इसकी वजह से वो <laughs> लगता है कि फाउंडेशन ज़्यादा हो गया है। अब ये कलर क्योंकि मैंने शेड का है नहीं फाउंडेशन, इसीलिए दिख रहा है। उसके बाद ना गाइस मैंने ब्लश लगाया हुआ है पिंक कलर का। ये लाइक टीनेजर के लिए एक परफेक्ट लुक बोलूँगी मैं, टीनेजर के लिए एक परफेक्ट makeuptutorial है, वो आप कर सकते जा सकते हो। दीदी की मेहंदी हल्दी फंक्शन हो वहाँ पर भी, हल्दी के लिए भी बेस्ट है, मेहंदी के लिए भी बेस्ट है, आप कहीं भी कर सकते हो। उसके बाद मैंने हाईलाइटर लगाया हुआ है। हाईलाइटर को देखो कितने अच्छे से लगाया ना मैंने। उसके बाद ये ना पिंक शेड की लिपस्टिक लगाई है, मतलब कि ऐसा टीनेजर ऐसे पिंक कलर की लिपस्टिक। ओके तो ये लगभग मेरा हो चुका है। अब देखो फाइनल लुक गाइस, तो ये है मेरा फाइनल सा लुक। बताओ मैंने ज्वेलरी मेरे पास ये मैं बोली कपड़े तो ख़त्म हो गए, ज्वेलरी भी ख़त्म हो गई, लगभग सारी ज्वेलरी मैंने ऐड कर चुकी है। इतनी बजट और इतनी औकात नहीं कि रोज़ रोज़ नई नई ज्वेलरीज को साथ आपको वीडियो में दिखाऊँ। तो देखो कैसा लगा जुगाड़ कपड़ों का। और <laughs> नीचे मैंने साड़ी पहनी हुई है। <laughs> अभी क्या ही बताऊँ आपको अपनी परिस्थिति। तो गाइस कैसे लगी है आज की ये वीडियो और ये मेकअप, बताओ हेल्पफुल लगा या अच्छा लगा है, दोनों में से एक बताओ। और तो मैं ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहूँगी, फिर मैं कहने जाती हूँ तो मेरे रात दिन एक हो जाएंगे। मैं तो अपने में ही परेशान रहती हूँ कि मैं ये क्या कर रही हूँ। ओके, अच्छा वीडियो पसंद आया हो तो सिर्फ लाइक share subscribe कर देना, मेरे लिए बहुत जन्नत के जैसे होगा अगर आप दिल से मुझे सपोर्ट करेंगे गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, बाय।